Hi friends, today we will learn class 5th Hindi book Rimjhim chapter 4th Nanha Fankar question answers and back exercise. Keshav की घंटियाँ। माशा अल्लाह, ये घंटियाँ कितनी सुंदर हैं, तुमने खुद बनाई है, अकबर ने ये बोला था। बादशाह अकबर ने यह बात किस लिए कही होगी? केशव के काम की तारीफ में नहीं, यह जानने के लिए कि घंटियाँ कितनी सुंदर है नहीं, केशव से बातचीत शुरू करने के लिए नो, घंटियाँ किसने बनाई है जानने के लिए नो, क्योंकि उन्हें यकीन नहीं था कि दस साल का बच्चा केशव इतनी सुंदर घंटियाँ बना सकता है। आंसर ड। केशव पत्थर पर घंटियाँ तथा कड़ियाँ तराश रहा था। केशव पत्थर पर घंटियाँ और कड़ियाँ तराश रहा था। इसके द्वारा तराशी जा रही घंटियाँ और कड़ियाओं का चित्र अपनी कॉपी में बनाओ। तुम्हें क्या कोई खास इमारत है याद आ रही है जिसमें नक्काशी की गई संभव हो तो उसकी तस्वीर चिपकाओ। देखो, ये जो केशव घंटियाँ और कड़ियाँ तराश रहा था उसको अपनी कॉपी में ड्रॉ करो, अपनी हिंदी की नोटबुक में ड्रॉ करो। क्या तुम्हें कोई खास इमारत याद आ रही है जिसमें नक्काशी की गई हो? अगर अगर संभव है तो उसकी तस्वीर चिपकाओ। आना जाना, आना जाना। केशव के पिता गुजरात से आगरा आकर बस गए थे। ये जो केशव के माता पिता थे वो गुजरात से आगरा आकर शिफ्ट हो गए थे, आगरा शिफ्ट हो गए थे। हो सकता है तुम या तुम्हारे कुछ साथियों के माता पिता भी कहीं और से या यहाँ आकर बस गए हों। हो सकता है कि ये तुम्हारे माता पिता है या फिर तुम्हारे किसी दोस्तों के माता पिता वो कहीं और रहते थे और यहाँ आकर बस गए हों। बातचीत करके पता लगाओ कि ऐसा करने का क्या कारण है। उनसे बातचीत करो और पता लगाओ ऐसा करने का क्या कारण है। उत्तर, जब किसी को अपने क्षेत्र में रोजगार आदि नहीं मिलता है तो वह दूसरी जगह जाकर बस जाते हैं। जब कोई जिसको अपने क्षेत्र में रोजगार और भी बहुत चीज़ें नहीं मिलती हैं तो वो दूसरी जगह जाकर बस जाते हैं।
कहानी से अकबर को पहरेदार की दखलंदाजी अच्छी क्यों नहीं लगी? ये जो पहरेदार इन दोनों के बीच में आया था, वो अच्छा क्यों नहीं लगा? उत्तर, अकबर एक नेक राजा थे। अकबर एक नेक राजा थे। वह अपनी प्रजा से मिलते रहते थे। ये जो उनकी प्रजा थी, वो उनसे मिलते रहते थे। इसलिए अकबर को पहरेदार की दखल अंदाजी अच्छी नहीं लगी। इस वजह से ये जो पहरेदार इन दोनों के बीच में आ गया था, इन्हें दखल अंदाजी की थी, इसलिए वो अच्छी नहीं लगी। लगता है कोई बहुत बड़ा आदमी है। यहाँ पर बड़े आदमी से केशव का क्या मतलब है? ये बोला था, केशव बोला था, लगता है कोई बड़ा आदमी है। यहाँ पर केशव का बड़े आदमी से क्या मतलब है? उत्तर, यहाँ पर बड़े आदमी से केशव का मतलब है कोई अमीर तथा प्रतिष्ठित आदमी। यहाँ पर ये केशव का बड़े आदमी से मतलब है, यहाँ ये मिसप्रिंट है, कि अमीर या फिर प्रतिष्ठित आदमी। खरगोश की कातर आँखें। पशु पक्षियों से तुलना करते हुए और भी बहुत सी बातें कही जाती है, जैसे हिरन जैसी चाल। ये जो पशु पक्षियों से तुलना करते हैं तो ऐसे कई बातें कही जाती है, जैसे हिरन जैसी चाल। ऐसे ही कुछ उदाहरण तुम भी बताओ, ऐसे ही उदाहरण आपको भी कुछ यहाँ पे है, जैसे कि शेर जैसी दहाड़, मोरनी जैसी गर्दन और कोयल जैसी आवाज़। अकबर ने जब नक्काशी सीखना चाहा तो केशव ने उन्हें संदेह भरी नज़रों से क्यों देखा? जब ये अकबर ने चाहा कि वो नक्काशी सीखेगा तो केशव ने उनको संदेह भरी नज़रों से क्यों देखा? अकबर एक बहुत बड़े बादशाह थे, वो एक बहुत बड़े बादशाह थे। उन्होंने नक्काशी सीखना चाहा तो कैसे बने उन्हें इसी सीखना चाहा तो कैसे केशव ने इसी कारण उन्हें संदेह भरी नज़रों से देखा। ये अकबर एक बहुत बड़े बादशाह थे। जब उन्हें सीख उन्होंने सीखना चाहा नक्काशी तो केशव ने संदेह भरी नज़रों से देखा।
केशव दस साल का, केशव टेन इयर्स का है। क्या उसकी उम्र के बच्चों का इस तरह के काम में जुड़ना ठीक है? अपने उत्तर का कारण ज़रूर बताओ। एक केशव दस साल का हो, ये जो उसकी उम्र के बच्चे हैं उसको नक्काशी के काम में या और किसी काम में जुड़ना ठीक है? उत्तर, दस साल का है। केशव दस साल का है, उसकी उम्र के बच्चों का इस तरह के काम में जुड़ना ठीक नहीं है। है छोटी, इतनी छोटी उम्र के बच्चों को पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए। ये केशव दस साल का है, इसकी उम्र के बच्चे को इस तरह के काम में नहीं जुड़ना चाहिए। इतनी छोटी उम्र के बच्चे को पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए। केशव बार बार सबको सुनाता। केशव बार बार सबको कुछ सुनाता। केशव सबसे क्या कहता होगा? कल्पना करके केशव के शब्दों में लिखे। केशव सबसे क्या कहता होगा? अपनी कल्पना से केशव जैसे शब्दों में लिखो। उत्तर, कैसे सबसे, केशव सबसे कहता होगा, मुझसे तो बादशाह अकबर मिलने आए थे। केशव सबसे ये कहता होगा, मुझसे तो बादशाह अकबर मिलने आए थे। क्या तुमसे कभी बादशाह मिलने आए हैं? उन्हें शाबाशी दी, उन्हें मुझे शाबाशी दी। मुझसे तो बादशाह अकबर में मिलने आए थे। क्या तुमसे कभी बादशाह अकबर मिलने आए हैं? केशव ने ये कहा होगा। अब शब्दों की शब्दों की निराली दुनिया। फ़र्स्ट को नक्काशी जैसे किसी एक काम को चुनो, बदाईगिरी, मिस्त्री इत्यादि, जिसमें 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 औजारों का इस्तेमाल होता है। उन खास औजारों के नाम और काम पता करके लिखो। तो हम तो बिदाईगिरी का काम चुना है। बिदाईगिरी में प्रयोग होने वाले औज़ार आरी लकड़ी काटने के लिए, हथौड़ी कील ठोकने के लिए, रंदा कील नहीं, लकड़ी को घिसने के लिए, जमूर कील उखाड़ने के लिए।
छेनी हथौड़ा तराशना किरचे, ये सब पत्थर के काम से जुड़े हुए शब्द हैं। लकड़ी के दुकानदार और बदई से बात करके लकड़ी के काम से जुड़े शब्दों को इकट्ठा करो और कक्षा में उनका सामूहिक रूप में बातचीत करो। कुछ शब्द हम दे रहे हैं। आरी, रंदा, बुरांदा, पलाई और सूत। ये एक एक्टिविटी है, ये आप खुद से करना। हो सकता है कि तुम्हारे इलाके में इन चीज़ों और कामों के लिए कुछ अलग अलग किस्म के शब्द इस्तेमाल होते हैं, उन पर भी बातचीत करो, उन पर भी बातचीत करना। कटाव शब्द कट क्रिया से पैदा हुआ है। नीचे लिखी संज्ञाएँ किन क्रियाओं से बनी हैं? इन संज्ञाओं का अर्थ समझो और वाक्य बनाओ। ये जो कटाव शब्द है वो कट क्रिया से पैदा हुआ है। ये जो नीचे संज्ञाएँ लिखी हैं, इनकी क्रियाएँ बनाओ और एक वाक्य बनाओ। अब चुन, चुनाव का हो जाएगा चुन चुन चुन। अच्छे फूल का चुनाव कीजिए। पढ़ाओ पढ़, आज यही पड़ाव ढाल लो। बहाव बह, नदी का बहाव बहुत तेज है। लग, गाँव का लग, मंदिरी मंदिरों से उसका लगाव है। लड़के ने जल्दी जल्दी कोई प्रार्थना बुदबुदाई। अब बुदबुदाई का अर्थ है मन में, मन ही मन कुछ सो, कुछ बोलना। रेखीकृत शब्द रेखीकृत शब्दों और नीचे लिखे शब्दों में एक अंतर है। वाक्य बनाकर अंतर स्पष्ट करें। ये जो रेखीकृत शब्द है और ये ऐसे, ये नीचे शब्द लिखे हैं, इनमें एक अंतर है। एक वाक्य बनाओ और अंतर स्पष्ट कर दो। जैसे बुदबुदाई का अर्थ है मन ही मन कुछ बोलना, जबकि फुसफुसाना, बड़बड़ाना, बुनबुनाना में कुछ भी आवाज़ बाहर नहीं सुनाई सुनाई देती। अब बुदबुदाना, वह धीरे धीरे बुदबुदाया। फुसफुसाना, राजू फुसफुसाना कर, राजू फुसफुसा कर कुछ बोला। बुनबुनाना नहीं, बड़बड़ाना, वह गुस्से में बड़बड़ाने लगा। और बुनबुनाना, ऐसे बुनयुनाना ठीक, ऐसे बुनबुनाना ठीक नहीं है। अब है बेवकूफ, खड़ा हो। हुजूर आला के सामने बैठने की ज़रूरत कैसे की तूने? ये पहरेदार ने बोला था बेवकूफ, केशव को बेवकूफ़ खड़ा हो, हुजूर आला मतलब अकबर बादशाह अकबर के सामने बैठने की ज़रूरत कैसे की? इनको सलाम कर झुककर। महल के पहरेदार ने केशव को यह किस लिए कहा होगा? ये जो महल का पहरेदार है, इसने केशव को ये क्यों? बादशाह के सामने बैठे रहना उनका अपमान करने जैसा है? नहीं। पहरेदार यह कहकर अपनी वफादारी दिखाना चाहता था। Yes. So if you like this video, please like it, share it and don't forget to subscribe it. Bye friends.